नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूँ रवि कंसल और आप देख रहे हैं News1 Haryana. News1 Haryana पर एक गंभीर मुद्दे के साथ मैं फिर आपके सामने हाजिर हूँ और आज का हमारा मुद्दा है राजनीति। राजनीति की बात हम करेंगे इनेलो पार्टी के बारे में। इनेलो यानी इंडियन नेशनल लोकदल, एक ऐसी पार्टी जिसको हमने ख़त्म मान लिया था, समाप्त मान लिया था, लेकिन उस पार्टी का वजूद अब फिर से बढ़ने लगा है। अगर हम बात करते हैं इनेलो की, तो इनेलो में हाल ही में बसपा के प्रदेश अध्यक्ष प्रकाश भारती ने इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी को ज्वाइन किया है। चंडीगढ़ स्थित उनके ऑफिस पर जाकर इन्होंने पार्टी को ज्वाइन कर लिया है। वहीं पार्टी को ज्वाइन करते ही ओम प्रकाश चौटाला जो पार्टी सुप्रीमो हैं, उनके लाडले अभय चौटाला, विधायक अभय चौटाला ने एक बात कही कि इनेलो और बसपा का गठबंधन जो सरकार बनाने जा रहा था, लेकिन सरकार बनाने से पहले ही हरियाणा में उनका गठबंधन टूट गया था चुनाव से पहले। तो उन्होंने कहा है कि जनता इस गठबंधन को देखना चाहती थी, लेकिन कुछ लोगों की वजह से, जो लोग नहीं चाहते थे कि बसपा और इनेलो का गठबंधन रहे, उनकी वजह से गठबंधन टूट गया। और अब प्रकाश भारती जो प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं बसपा के, उनके इनेलो में आने से इनेलो का वजूद फिर से बढ़ा है। जी हाँ, पार्टी फिर से सुर्खियों में आ गई है। पार्टी में लगातार नए कार्यकर्ता शामिल हो रहे हैं और बसपा से जाकर प्रकाश भारती अपने साथियों सहित इनेलो पार्टी में शामिल हुए हैं, जिससे बसपा का वजूद काफ़ी बढ़ा है। वहीं इनेलो से विधायक अभय सिंह चौटाला ने भाजपा और जेजेपी की सरकार को एक ऐसा नकारा सरकार जवाब दे दिया है कि ये सरकार नकारा है, बिल्कुल जनता इसको नहीं चाहती। वहीं इनेलो सुप्रीमो के लाडले अभय सिंह चौटाला ने कहा है कि भाजपा और जेजेपी गठबंधन की जो सरकार हरियाणा में बनी है, वो सरकार लोगों के हितों की बात नहीं रख पा रही है, ना ही उनके भलाई के काम कर पा रही है। उन्होंने इस सरकार को बिल्कुल नकारा सरकार बता दिया है और कहा है कि भविष्य में हरियाणा प्रदेश में इनेलो की सरकार बनेगी। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जो हम लेकर आपके सामने हाजिर हुए थे। अगली बार हम एक महत्वपूर्ण जानकारी, महत्वपूर्ण मुद्दे के साथ आपके सामने फिर आएँगे। तब तक के लिए नमस्कार। तब तक के लिए आप वीडियो को देखें, लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बेल आइकॉन ज़रूर दबा लें, जिससे आने वाली जानकारी सबसे पहले।